Borneo download करने के लिए गाइस आपको क्रोम में जाना है, यहाँ पे लिखना है Borneo schematic. Borneo schematic ही अगर आप लिखोगे तो ऑटोमेटिक बोर्नियो का ऑफिशियल पेज जो है वो आपको मिल जाएगा गूगल के रिजल्ट में फर्स्ट पे। मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए यहाँ पे जो है फर्स्ट पे ही आपको borneo schematic आ रहा है, ये उनका ऑफिशियल पेज है। यहाँ से आप जो है प्रोडक्ट में जाके जो है बोर्नियो डाउनलोड भी कर सकते हो। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं। जो करंटली अपडेट आया था कि वन यूज़र और one I D two user कैसे यूज़ करना है, बहुत सारे लोग को प्रॉब्लम हो रही थी, तो वो इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे रजिस्ट्रेशन करना है और कैसे यूज़ करना है। तो जब आप इसे इंस्टॉल करोगे तो यहाँ पे इस तरीके से आपको इंस्टॉल करना है, पूरा प्रोसेस कंप्लीट करना है। खैर मेरे में इंस्टॉल है तो मुझे नहीं पूछ रहा है, लेकिन आपसे ये पूछेगा। उसके बाद ये इंस्टॉल हो जाएगा प्रॉपरली। तो आपको अपने कंप्यूटर में सी में जाना है। कभी कभी ये मतलब कुछ कंप्यूटर में डेस्कटॉप पे आ जाता है, जैसा कि मेरे इसमें आ गया है, बट नॉर्मली अगर यहाँ पे नहीं आया तो आपको सी में जाना है। मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ पे, यहाँ पे सी में जाना है और उसके बाद यहाँ पे borneo schematic का फोल्डर बन जाएगा। इसमें ही सेटअप फाइल होगी, इसे चाहो तो आप कॉपी करके डेस्कटॉप पे भी रख सकते हो। तो यहाँ से आप ओपन कर सकते हो। देखो मैं अभी डबल टैप करूँगा तो ऑटोमेटिक जो है ना ये यहाँ से जो है आ, आपको जब भी आप किसी भी रीसेलर से बाय करोगे ना गाइस, तो आपको एक्टिवेशन कोड मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन आपको खुद करना होता है। बहुत सारी प्रॉब्लम हो रही थी, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई है आप लोग के लिए कि किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर को फॉलो करना है। Let suppose यहाँ तक आप आ गए, आप जब बोर्नियो को रन करोगे, यहाँ पे थोड़ा टाइम ले रहा है लेकिन रन हो जाएगा, तो मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पे हो चुका है। तो ये मेरी आईडी बनी हुई है, लेकिन अगर आप न्यू होगे तो आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है, वो आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड ब्लैंक आएगा। यहाँ रजिस्टर पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे जब आपने बाय किया होगा किसी भी रीसेलर से, तो वो कैसे करना है, देखो यूज़र नेम आपको पुट करना है, उसके बाद जो है आपको ईमेल आईडी डालनी है, ईमेल आईडी के बाद आपको मोबाइल नंबर, पासवर्ड और एक्टिवेशन कोड और रजिस्टर पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे जब आप बाय करोगे तो रजिस्टर हो जाएगा। खैर दो जन बाय यूज़ कर सकते हो, लेकिन यूज़र आईडी आप दो जगह पे लॉगिन कर सकते हो दो सिस्टम में, लेकिन दो जन रजिस्टर नहीं कर सकते क्योंकि एक्टिवेशन कोड एक ही है। तो आप दो जन जो है वो लॉगिन कर सकते हो अलग अलग पीसी में। तो ये मेरा वर्जन है two point zero two two, ये वाला वर्जन अभी इंस्टॉल हुआ है लेकिन इसका अपडेट हुआ है। तो ऑटोमेटिकली ये ऑफिस यहाँ पे जब आपका ओपन हो जाएगा तो यहाँ पे आपको अपडेट, जो भी अपडेट आता है एक बार इंस्टॉलेशन के बाद आपको आसानी से देखो two point zero point three point five ये अपडेट आ गया है, तो ये डाउनलोड हो रहा है फटाफट से। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ चीज़ें बोर्नियो के बारे में बता देता हूँ गाइस। बहुत सारे लोग की जो है ना समझ में नहीं आता कि किस तरीके से करना है। तो स्टेप रजिस्ट्रेशन का यही है, जब आप किसी भी रीसेलर से इंडिया में जितने भी आ, लोग सेल कर रहे हैं वो सारे रीसेलर है। बाकी ये लोग सेल करने के बाद आपको एक एक्टिवेशन कोड दे देते हैं और एक डाउनलोडिंग लिंक दे देते हैं। देखो अभी ये पूरा कंप्लीट हो चुका है, तो आपको यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है जो आपके फ्रेंड ने दिया, आपको रजिस्ट्रेशन नहीं करना है। और अब नया ऑप्शन आया है आपको सर्वर एशिया का, यहाँ पे सर्वर एशिया है और सर्वर यू एस है, तो हमें एशिया में रहते हैं तो हम एशिया को ही सेलेक्ट करेंगे। उसके अलावा भी अगर कल को कोई टेक्निकल फॉल्ट आता है, जैसे कि अगर आपने कंप्यूटर को चेंज किया या कोई दूसरी पीसी में लॉगिन किया आपने, वहाँ पे लॉगिन प्रॉपर नहीं हो रहा है, या फिर कभी आपने एक दो पीसी में लॉगिन कर दिया है और वो पीसी ख़राब हो गई, अब आपको और किसी पीसी में लॉगिन करना है, तो उस टाइम पे आपको हेल्प डेस्क का नंबर दे रहा हूँ मैं। इस नंबर पे आपको कांटेक्ट करना होता है, अपना एक्टिवेशन कोड और यूज़र नाम, आईडी, पासवर्ड जो आपने दिया था और फ़ोन नंबर, वो चीज़ें बतानी होती है। वैलिडेट होता है कि हाँ आपका अकाउंट है। जो भी फर्स्ट जिसने ख़रीदा होगा वो कांटेक्ट करेगा। अगर आपने अपने फ्रेंड के रेफर से लिया है तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये सारी चीज़ें करने के बाद आपका एक्टिवेशन डन हो जाएगा। वहाँ पे आप कंप्लेन भी कर सकते हो, वो जो व्हाट्सएप नंबर मैंने दिया है उस नंबर पे आपको कंप्लेन करना होता है। वहाँ पे कंप्लेन करके अभी हम मैं इसे लॉगिन कर देता हूँ। लॉगिन करने के बाद देखिए सर्वर वन आपको इस तरीके से अपडेटेड वर्जन में चेक करना है और ये सारी information जो है इस तरीके से यूज़ करनी है। मैंने आपको बताया कंप्लेन कहाँ पे करना है, वो पूरा प्रोसीजर बताया। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे mobile repairing software related tips and tricks इस G S M Akash team पे सेलेक्ट करते रहता हूँ, यहाँ पे अपडेट करते रहता हूँ कि यहाँ से आपको जो है ना अच्छी और ट्रस्टेड information मिलती है। उसके अलावा टेलीग्राम पे जो है मेरा लिंक है, और टेलीग्राम पे जो है लिंक, वहाँ से आप जो है वो हमें ज्वाइन भी कर सकते हो। और रही बात Borneo schematic crack की, तो गाइस क्रैक हम इसे कर ही नहीं सकते क्योंकि इनकी टीम काफ़ी एक्टिव है और क्रैक बिल्कुल पॉसिबल नहीं है यूज़ कर पाना। और जब भी आप ये पूरा कर रहे होगे तब आपको एंटीवायरस आपके कंप्यूटर का बंद रखना है, अदरवाइज़ ये setup इंस्टॉल नहीं होता। ठीक है, thank you.